जमाना वदल गया है जिन्दकी वदल गयी है हमारी उम्र के लोग याद करें कैसे बेकार के रिष्टों और बंदरों में उजह रहते थे हम लोग बाप के चहरे में इश्वर देखते थे हम माप के चंदों में सोट दिखाई देता था लेकिन अब लोग समझधार हो गए आज की पीड़ी बड़ी होश्यार और प्रैक्टिकल हो गए उनके लिए हर रिष्टा एक सीड़ी के दा है जिस पर पाँ रख करके वो आगे निकल जाते और जब उस सीड़ी का कोई इस्तमान नहीं रहता है तो उसे घर के टूटे कुर्सी मेज टूटे भूटे बरतन भड़े पुरानी कपड़े कल के अकबार की तरह रद्धी समझ कर किसी कबार खाने पर फेट दे लेकिन जिन्दकी सीड़ी के तरह उपर नहीं जाती है जिन्दकी पेड़ के तरह उखती है माबाप किसी सीड़ी के पहले पायदान नहीं होते माबाप जिन्दकी के पेड़ की चड़ है पेड़ कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए कितना ही हरा भरा क्यों ना हो जाए जड़ काटने से वो हरा भरा नहीं रहे सकता इसलिए आज बड़ी विनम्रता और आदर से मैं पूछता हूँ कि जिन बच्चों की खुशियों के लिए एक बाप अपनी मेहनत की पाई पाई हस्ते हस्ते उन पर खर्च कर देता है वो ही बच्चे जब बाप की आँखें धुंदरी हो जाती है तो उन्हें कत्रा भर रोशन देने से क्यों कत्रा आते हैं एक बाप अगर अपने बेटी की जिन्दगी का पहला कदम उठाने में उसकी मदद कर सकता है तो वो ही बेटा अपने बाप के आखरी कदम उठाने में उसे सारा क्यों नहीं दे सकता है सिंदगी भर अपने बच्चों पर खुशयां लुठाने वाले माबाप को किस चुर्म में आस्मों और तनाई किससा सुना दी जाती है अगर वो हमें प्यार दे नहीं सकते तो उन्हें हमसे हमारा प्यार चीने का अधिकार किस ने दिया क्या समझते हैं ये बच्चे कि जिन माबाप को प्यार के बंधन में बांध कर भगवान ने एक किया है उन्हें वो दो हिस्सों में बाटकर अलग-अलग तरपने के लिए छोड़ सकते हैं क्या इसी दिन के लिए इनसान उलाद मांगता है इसी दिन के लिए अलाद शायद ये भूल रही है कि जो हमारा आज है वो कल उनका होगा अगर आज हम भूड हैं तो कल वो भी भूड होंगे क्यों सवाल आज हम कर रहे हैं वो इस सवाल कल वो पूछेंगे